नमस्कार, मैं हूं मिस्टर स्टॉक। दोस्तों, share market में इन दिनों बाजार में बाहर है और ऐसे कई स्टॉक अपने पुराने रंग में आ चुके हैं और सुजलॉन कंपनी का शेयर एक ऐसा ही स्टॉक है जो लगातार बढ़ा है। दोस्तों, इस साल के शुरुआत के समय स्टॉक के लिए एक ऐसा भी समय था जब सुजलॉन में निवेश करना रिस्की माना जा रहा था, लेकिन उस समय जिन इन्वेस्टर ने इसमें पोजीशन बनाई वे आज अच्छे खासे प्रॉफिट में हैं। दोस्तों, सुजलॉन के शेयर मार्च में लास्ट ईयर बहुत ही लो लेवल पर ट्रेड कर रहे थे। जी हाँ दोस्तों, तकरीबन सात रुपये के आसपास। हालांकि इसके बाद ये शेयर एट पॉइंट सेवन रुपये के पास आया, जिसके बाद स्टॉक ने ऊपर की ओर ब्रेकआउट किया और फिर लगातार महीने में हायर हाई परफॉर्मेंस बनाया। और फिर इसके बाद स्टॉक ने 17 नवंबर 2023 को तकरीबन 44.20 रुपये का हाई बनाया, यानी कि मार्च के अपने लो से अब तक सुजलॉन के स्टॉक ने 500% से अधिक का मुनाफा दिया है। दोस्तों, Sanjiv Bhasin ने कुछ महीनों पहले सुजलॉन जैसे स्टॉक को खरीदने की सलाह दी थी। तब लोगों ने सोचा था कि सुजलॉन बहुत ही जोखिम भरा स्टॉक है, लेकिन स्टॉक ने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया। दोस्तों, उन्होंने कहा था कि यदि आपको याद होगा तो पिछले दो सालों में मैंने NBCC को पैंतीस रुपये और GMR Infra को तीस रुपये पर लेने की सलाह दी थी। भले उस पर कर्ज था, लेकिन अंडरलाइन बिजनेस बहुत ही मजबूत थे। वो आगे कहते हैं कि कभी-कभी आपको मार्केट कैप के फ़ायदे और नुकसान पर विचार करना पड़ता है, क्योंकि जहां रिस्क है वहीं मौके भी होते हैं। भले उस पर कर्ज था, लेकिन उसके अंडरलाइन बिजनेस बहुत ही मजबूत थे। उन्होंने कहा कि सुजलॉन का भी यही हाल था। ये कंपनी अल्टरनेटिव पावर में एक बहुत बड़ा बेस बना रही है और कंपनी के अंडरलाइन बिजनेस में काफ़ी सारे चेंजेस हुए हैं। देखा जाए तो कंपनी के हालात बदले हैं और इसका इम्पैक्ट हमें कंपनी के शेयर प्राइस पे देखने को मिला है। दोस्तों, ऐसे सेम स्थिति वोडाफोन आइडिया के साथ भी है। यदि भारत सरकार इसमें 33% हिस्सेदारी दस रुपये पे ले लेती है और कंपनी ने कभी भी किसी भी बैंक पर डिफॉल्ट नहीं किया तो इसमें संभावनाएं हैं। कुल मिला के कहें तो वोडाफोन आइडिया के शेयर में भी पैसे बनाने का मौका बन सकता है। दोस्तों, बुल मार्केट ऐसा ही होता है। कुछ स्टॉक ऐसे होते हैं जो काफ़ी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे होते हैं, लेकिन बुल मार्केट आते ही वो भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करने लगते हैं। दोस्तों, आप कमेंट करके बताइए कि आपका वोडाफोन आइडिया और सुजलॉन के शेयर में कितने का इन्वेस्टमेंट है। दोस्तों, अगर आपको जाना है कि कौन से कंपनी का शेयर कब बाय करना है या फिर कौन से कंपनी का शेयर कब सेल करना है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।